नमस्कर दोस्तों मैं अनिल कौन लूना आईसीस एकेडमी अब बहुत पंजाब से हैं आज हम लोग जी जी के सेवन का पेपर डिसकस करने जा रहे हैं जी जैसा कि इसका पहला कोश्चन आप देख पा रहे हैं जी पहला जी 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 ये पहले प्रज़ेडन थे इडिया के जी लाल बादुशास्त्री जी ये हमारे प्रदामत्री चोंसर में बने थे और पैंसर में इन्होंने जी पाकिस्तान के खिलाव जो जंग हुई थी उसमें विजे हासल गी थी और इनके स्वाद जी का नाम कहा जी विजे काट बाबु जग जीवन राम जी ये जी हमारे पहले लेबर मिनिस्टर हुए है जी जो आर्ला नेरु की जो कैबिनेट थी उस ये अइनगर जी म ए अइनगर जो कि पहले डिपटी स्पीकर थे और सेक्ट स्पीकर से लोग सबह के जी फर्स्ट लेडी जो स्पीकर हुई जी गया आर्वर्तमान में जी स्पीकर कौने लोग सबह के सुमित्रा महाजिन जी तो second question देखेंगे जी which is the falling river flows westward west की तरफ जाने वाली कौन सी नगीया है जी जैसे कि हम लोग जानते ही ये directions होते ही उपर north है नीचे south जी right तरफ east होता है left की तरफ west होता है इंडिया के according अगर हम बात करें तो इंडिया के west की तरफ क्या पड़ते ही अरब सागर जिसको बोल देते है अरेबियन सी जी और east की तरफ क्या पड़ते है जी बंगाल की खाड़ी बोल देते है जिसको यह यहाँ पर पूचा गया जी वो river बतानी है जो की अरब सागर के तरफ जाती है तो इसमें जी एक आपको word याद करना है समानता से आपको चार नदिया जाद हो जाएंगी जो की इदर अरब सागर के जल जाती है सर से है जी साबर मती और मा से आयत है माही न से नमदा अरता से तापती जी तो इसका अंसर आएगा जी नमदा नदी है जी जो की वेस्ट की तरफ जाती है जी सर से साबर्मती से मां आधि न से नम्दाए अर्था से तावत Fuj की तरफ पिलो करने वाली नदिया थाए । इस कौोले। अरुशन को जी कि इस तो फिर पूछ लिया जाता ही। अरुषाघर में गिरने वाली नदियां पूछ लेता ही, आफिर बोल देता जिए जिए इन के ये कुछ देन की राइधानि की घृष रह था मिंजोर्म CJ जब कुछ था इस तरीक इस अफ रहागा से इसका आट है कौहिमा क्यूंत मीण जानते लागे इन की यह जानते ही यह ग्वार कि राजदानि בא को कॉछिन जान स्वेज जैसे नागा लेंन की रोग गार्डन जो है जी ये नेक चंद ने बनाया था जी नेक चंद ने जी जो वेस्ट मेटेरिल होता है जी उससे ये ची त्यार की थी और बहुत ही खूब सब्सक्राइब नहीं ये बनाया था ये 1976 में बनके त्यार हुआ था जी और इंडियन गौशन ने एक स्टैंप बिजारी की थी रोग गार्डन के उपर जी 1983 बी ये भी कोस्टेशन पेपर में आया हुआ जी नेक्स्ट कोस्टेशन है जी वेर इस संटेंपल कहां पे है जी शन टेंपल है जी उडिसा में जी संटेंपल जिसे कि हम लोग जी कोनाग ट तो इसे Sun Temple को कॉनार्ट Temple भी बोल जेते हैं जी तामिल नडू में जो मेन मंदर फिमस है वो है मिनाक्षी Temple मिनाक्षी Temple जो है जी ये मदरवई में है माहरास्टर में मुंबई में हम लोग जानते है जी ग्रेश जी का मेन producer कौन से जी जैसे किम लोग जानती है जिपसम मेंली राजस्तान में होता है जी तो इसका अंसर आएगा जी टोटल जो इंडिया में जिपसम होता है जी उसका लग बग जी 98-90% जो है जी वो राजस्तान में ही होता है जी तो next question जी कौन सी शेड्यूल में सेलिज वगारा का वरन किया गया जी परास्टपती की सेलिजी कितनी है वगारा जी तो यह दिया गया जी second schedule में जी इसका अंसर आएगा जी इसको यह याद करने का बड़ा हम लोग simple सभी बताते हैं जी second schedule में दिया गया है जैसे कि एकसर गोते हैं जी जितने भी यह बड़े बड़े लोग होते हैं कि दो नंबर की कमाई मोटी होती है तो इसे दो नंबर schedule में दिया गया जी schedule 1 में कहा दियागे जी इंडिया में 29 स्टेट नहीं और 7 UT है जी schedule 8 में कहा दियागे जी हमारे सवज़दान में कितने language recognized की की जी 22 बाइस लेंगोज वें यह रिकोगनाइज की गी है जी पहले अठारा थी फिर चार बाद में और होई थी तो बाइस लेंगोज रिकोगनाइज रहे हैं इंडिया में वैसे लगबग 16-22 लेंगोज बुली आती हैं और दुनिया के लिए आठमा आजूब है जी तो यह आठमी बाद में शेडूल है इसमें मुश्मिल कॉंसल से बगारा कवर्नन किया जी जैसे कि हम लोग जानते हैं जी प्रेइडेंट बगारा यह सभी की सेलिरी में अब परवर्तन आ चुका है जी प्रेइडेंट की वर्तमान सेलिरी कितनी है जी 5 लेक जो कि पहले 1.5 लाग थी जी यह पहले एक लाग दस यार होती थी अब जी 3.5 लाग यर कर दीगी जी जी उसके बाद जी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के अगर हम बात करें जी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पहले सेलिरी होती थी वन लैक और अब यह बढ़ा करके कितनी करती जी जी 2.80 था हुजा जो हाइ कोड़ का जी चीफ जजड़ जी उसकी सेवलिर जो जो ए जी वो कितनी है लिए किसी जी फिर अट tabs और si si जो है जी उसका रहेंक भी यही है जी cc छीप questions किमिशनों कंश्भी कितनी है जी अगंज जी क्याए गया जी कमट्रलर एंड्ट ऑडिटर जनल जिसको बोलते हैं सेके अलावा जी जो you workload के पाक्रियल दूवर्म है qでは 5100,000 तो उनकी सेलिली कितनी तो लक्रियल दू और विर कृट है जी इस में से एक question जी अक्सर paper में आ जाते है जी तो next question हम देखेंगे जी which planet has the maximum number of satellites maximum number of satellites जो है जी ये कौन से planet के हैं जी ये है जी Jupiter के इसका answer आएगा जी Jupiter के जी इस वक्त कितने satellite के बारे में पता है हमें 69 जी ये highest number है जी और Saturn जो है जी नमबर 2 पे आते है जो पहले दो planet आते हैं जी जिसको हम बोलते हैं Mercury and Venus इनका कोई भी satellite नहीं है जी 00 है next question है जी who was the first vice president of India जी इंडिया के पहले vice president कौन हुए है जी Dr. S. Radha Krishan सी इस cancer आएगा जी Dr. S. Radha Krishan जी जिनके नाम पे हम रहो जी हर साल teacher day मनाते है September 5 को सेप्टमबर पांच कोई teacher day इनी के करम नायता है डॉक्टर जिन्दर पसाथ पहले प्रेजिएंट थे जी पढ़ी ज्वार्ना नेरु जी पहले प्रदामत्री थे जी और सरदार प्रटेर जी पहले डिप की प्राइम मिनिस्टर थे जी और इसके अलावा ये पहले जी हों मिनिस्टर थे जी नेक्स्ट कोस्टे ने जी वन डिट वर्ड़ वार ब्रेक आउट जी जो सेकंड वर्ड़ वार हुआ था दुवित्या विश्वीजिज़ जो था ये ब्रेक आउट कब गोई है यह शुरुवात कब गोई जी 9 इशी में New passe역ा इसके शुरुत हिटलर ने की थी फिर्मनिय का तनशा था ली हिट्यर के किताब पेपर में पूछ लीए रते किताब का नाम आ है में केमटु में का मदररी हाते है जी मेरा संगर्श हिए ये किताब किसके है जी हिटलर के दिवार लिखे भी ही सेकेंड वर्डवार игрambling union 750 में खतंम हो गया था और फस्ट वर्डवार जी gjी1914 से अठारा तक चले चाला से इसके परकालाव अ सेकेंड वेर्ड वार में लोजुप साघियों को परनम गिराए गये थह आगकM च्रफ में इस तेंग मई को क्या मना है तहिं 2018 तो में कोई प्रेश्ट को फौर्थ एस्टेट की संग्या देघी है लेकिन तुरीक जो इसके जी वो थर्ड एजी सिर्वाइन में कमना जैता है यह जंद सिर्फित गोरा जोरी किताब कि सकी crazils जी सबसे पहले Nobel Prize दिया गया था 1913 में जी और ये पहले एशियल बने थे जी जिनको ये Nobel Prize दिया मेरा था लिटरिक्टर में जी सल्मार रस्दी जी जो हमेशा ही Controversial किताबों के कारण चर्चा में रहे हैं जी इनकी पहली किताब जिस कारण जी ज्यादा चर्चा में आये थे लिए सेटनिक वर्सिस शर्तान की आयते हैं इस इनकी जी लग बग 90% किताबों के ओपर जी बैन लगा हुए जी मुझी प्रेम चंद का जी में नौवल है जी आपको पते यह गोदान आरके नारायन जी आरके नारायन की में जो किताब है जी गाइड इसके ओपर मूवी भी बन चुकी है जी नेक्स्ट कश्चानर ृट बैंक लग बर्कॏट्र वाट्शे, वाट्शे, वाट्शन के हैं, और मैक्सिम जो UN के headquarter वो काँ पे है जी जैनेवा में जी जैसे WTO का headquarter हो गये जी IOL का headquarter हो गये जी तो यह काँ पे है जी जैनेवा में next question है जी with which of the following was Satya Zidrae associati Satya Zidrae का नाम भी किस से जुड़ा हुए जी यह हम लोग जानती है जी direction of film है अंसर आएगे इसका जी A नेक्स जी which is the greatest archipelago of the globe सबसे बड़ा जो है archipelago पुछा गया जी कै है पहले तो हमें पता आने जी भी archipelago होता किया ग्रूप आइलेंड को जी archipelago कहा जता है और वर्ड का जो सबसे बड़ा archipelago है that is Indonesia इसका अंसर आएगा जी इंडोनेशिय जी इसमें लगबग 17,000 के करीब आईलेंड है और फिलिपिन्स जी इसमें लगबग 7,000 के करीब आईलेंड है जपान है ये भी एक archipelago है इंडोनेशिय जो है ये सब दुनिया में सबसे ज़्यदा मुसलिम वाला देश है कोस्चन आयते है वह कौन सा देश है जिसमें मुसलिम के बाती सबसे ज़्याद है इंडोनेशिय और इंडोनेशिय के राज जनी कों से है जी जकाफ का नेक्स्ट कोस्चन है जी WTO is the new name of WTO किसकी जगा पर आया जी यह GAT को रिप्लेस करके आया जी इस कांसर आया जी WTO is जिसके स्थापन होई थी एक एक पचानमे को जी 1995 को जी WTO को स्थापन होई थी World Trade Organization इसका हेड़क्वाटर कांपे जी जिनेवा में जिनेवा कांपे जी स्विजर लेंड में GAT पहले होता था जी GAT की फूर्फों के आते हैं जी General Agreement on Trade and Tariffs यह Tariff and Trade बोल देते हैं जी तो यह खतम कर दिया गया जी उसकी जगह के आगए WTO आ गया WTO के इस वक्त मेंबर कतने हैं जी 164 मेंबर जाद दे है और 144 मेंबर कौन सा बना है जी अफगानिस्तान जी ASEAN जी Association of Southeast Asian Nations जो Southeast Asian Nation उनकी association है यह इसके 10 मेंबर है जी इसके ओपर मैंने अलग से एक वीडियो डार रख्थ है जी वो देख लेना जी Sark South Asian Association for Regional Corporation South Asian जो देश है जी उनकी एक association बनी है Regional Corporation के लिए इसके 8 देश मेंबर है जी यह इंडिया के इद्गिर्ज जो देश लगते हैं यह वो है जी और Sark का हेड़ कोटर कहां पे है जी काठमंडू में जी नेपाल की राज़ दाने में Next question है जी Which is the capital of Egypt Egypt की राज़ दाने कों सी है जी Egypt की राज़ दाने जी कह रो Second is cancer आएगा जी Egypt जी जो की कई चीज़ों के लिए famous है जैसे के हम लोग बच्पन से पढ़ते हैं जी नील नदी का वरदान मिस्र को कहते है हम लोग जी मिस्र की English क्या होती है Egypt It means नाइल नदी जो है जी यह कहां पे है यह मिस्र में है कहरो जो शहर है जी नील नदी के किनारे पर बसा हुए जी और दुन्या के सबसे लंबी नदी कौन से है जी नाइल इसके इलावा जी मम्धा कहां की देन है जी जो डेट बोडी को पmiaझर करने का तरीक है जी वो भी ऐज़ट की देन है और पिरामिड्स कहां की देन है जी पिरामिड से ये भी इजिट की देने जी रोम, अटली की राज़नी है जी लंदन, यूके की राज़नी है और बर्लिन जो ही ये जर्मली की राज़नी है नेक्स्ट कॉस्चन आगे जी Towards Dobs, Bronze Medal जो ही ये किसका बना लते है जी यह बना लता है मेंली कॉपर और टिन का वैसे तो जी यह कई तरह की वेरिशन मिल जाएगी इसमें आपको जी लेकिन सही माइनों में जो माना जाता है ब्रोंज मेडल जी उसमें कॉपर होता है लगबग जी 88% और टिन होता है लगबग जी 12% नेक्स कुस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट ऒटन की कर्णसी कउन सी है जी नेम अग्रपार्लिमेंट उसको क्या बोला जात है संग्डू यहां पर टी नहीं बोला जाता है नेसे तो उमीद करता हूं जी यह सार आपको प्रॉपर वेसे समझ आ गया होगा जी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो जी प्लीज इसे जड़े-ज़दे लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू जी